जहाँ सम्मान मिले वहाँ रहना चाहिए उनको, जहाँ सम्मान नहीं मिले वहाँ पार्टी में रहने का क्या औचित्य है।
और उनको रिसीव करने के लिए जगदानंद बाबू कैसे जाएंगे?
ये जो आठवां पास है वो का बोल सकता, उसको तो अपना माता पिताजी का मिल गया है स्नेह, उस पर अपना उछल रहा है।
स्पष्ट रूप में कहिए कि माने संस्कारहीन आदमी है।
उन पर आरोप लगाना गलत है।
जिसके माता पिताजी मुख्यमंत्री पद पर रहे और वो लड़का मैट्रिक पास भी नहीं किया, तो वो बड़ा और छोटा वो समझे किसी को।
कि भारतीय संविधान हमें दूसरे को सम्मान करना सिखाता है। जो व्यक्ति दूसरे को सम्मान नहीं कर सकता है वो राजनेता कहलाने की योग्य नहीं है। जय हिंद, वंदे मातरम।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप देख रहे हैं LiveCities. lalu yadav के बड़े लाल Tej pratap yadav दो दिनों पहले जगदानंद सिंह पे ये आरोप लगाए हैं कि lalu yadav उनकी वजह से बीमार हुए हैं और उनकी वजह से आरजेडी पार्टी बर्बाद हो रही है। तो आज मैं बात करूंगा लोगों से, पटना के लोगों से, कि उनका इस टॉपिक पे, इस मुद्दे पर क्या राय है।
इस तरह से एक बुजुर्ग नेता है उनके पार्टी के और उनको सम्मान देना चाहिए, इस तरह से नहीं बोलना चाहिए उनको, उनको इज्जत देना चाहिए। पार्टी के वरिष्ठ नेता है, इसलिए उनको इज्जत देना चाहिए और इस तरह से नहीं बोलना चाहिए, सम्मानित नेता है।
Tej pratap जी इतने पुराने नीचे पार्टी के निष्ठावान जगता बाबू हैं, एक तो संभल कर बोलना चाहिए था, सम्मान करना चाहिए था, लेकिन उनके पास सम्मान का तो कोई जगह है नहीं। और हम तो अब ये कह रहे हैं कि अगर उनमें थोड़ा सा भी नैतिकता है तो पार्टी से उनको रिजाइन करना चाहिए और जनता के बीच रहना चाहिए। जहाँ सम्मान मिले वहाँ रहना चाहिए उनको, जहाँ सम्मान नहीं मिले वहाँ पार्टी में रहने का क्या औचित्य है।
सिंह जैसा आदमी है ना कि अभी लालू जी टाइट हैं, जैसे कि उनका बहुत बड़ा शुभचिंतक हैं जगदानंद सिंह, और उनके छात्र छात्र जिंदगी से वो साथ रहे हैं, आज भी उनका नेकी निभा रहे हैं। लालू जी के बहुत बड़ा विश्वास पात्र आदमी है जगदानंद सिंह। और जगदानंद सिंह एक नीति और सिद्धांतवादी आदमी है, चरित्रवान आदमी है, ऐसा नहीं है।
तो ये जो Tej pratap yadav बोले हैं
और Tej pratap जी बोले हैं कि नहीं बोले हैं उस पर हम कुछ नहीं कहेंगे, उनको नहीं बोलना चाहिए। यदि बोले होंगे तो ऐसा नहीं बोलना चाहिए। मान लीजिए कि गार्जियन के समान है जगदानंद सिंह, वो अनुभवी लोग हैं, वो लोग से सीखना चाहिए। सीनियर आदमी से हमेशा जूनियर को सीखना चाहिए।
देखिए, एक गार्जियन तुल थे जगदानंद बाबू, ये तो गलत हुआ जो उनको मान सम्मान के साथ कहते और उनको रिसीव करने के लिए जगदानंद बाबू कैसे जाएंगे? वो गार्जियन है, जगदानंद बाबू गार्जियन है, और वो जाएंगे तेजस्वी Tej pratap yadav को रिसीव करने के लिए, ये बोलने का एक तुक नहीं हुआ।
उनको भी समझदारी होना चाहिए जो हमारे गार्जियन है, हमारे पिता के तुल है, हम इस बात नहीं बोले।
Tej Pratap अलबेला आदमी है, पढ़ा लिखा हुआ है नहीं, बाप के सब कुछ मिला है तो कुछ हो बोलता है। कोई भी मंत्री या बड़ा जो है उसका आदर करना वो जानता है। कभी अब देखिए इधर जो अध्यक्ष हैं उनको क्या बोल दिया, अब पैर छुएगा वो, उसके बाप के समय का है और उसको उल्टा सीधा बोलता, तो ये सब उसका क्या लेना है, वो तो जो मन में आएगा वो है बोलेगा। इसलिए उस पर हम लोग ध्यान नहीं देते हैं क्या बोल रहा है, सुन लिए बस उतना ही। उसका कहीं कोई तथ्य नहीं, कुछ नहीं है, दिशाहीन है। अब बड़का साहब हो गया है तो उसको क्या करना है, और कुछ नहीं है।
अरे स्पष्ट रूप में कहिए कि माने संस्कारहीन आदमी है वो। संस्कारहीन आदमी कोई भी किसी को कुछ भी बोल देगा, समझदारी उसको, समझदारी नहीं है, ये नहीं कहा जाए संस्कारहीन है वो, संस्कार उसको मिला ही नहीं है।
मिडिल पास है और आठवां पास है, वो क्या राजनीति करेगा और क्या नहीं करेगा। और वही सोच लीजिए जो आठवां पास है वो क्या बोल सकता, उसको तो अपना माता पिताजी का मिल गया है स्नेह, उस पर अपना उछल रहा है।
तो ये जो आरोप है आपके हिसाब से ये सही है या गलत है?
नहीं, आरोप गलत है, इसलिए कि जगता बाबू वरिष्ठ नेता है और वरिष्ठ नेता पर छोटे छोटे कार्यकर्ता एक तरह से आरोप लगाए, ये गलत है। ऐसे भी जगता बाबू अध्यक्ष है,
छोटे कार्यकर्ता मतलब कौन?
तेज प्रताप जगता बाबू के बेटे समान है, उनको अपने गार्जियन पर आरोप नहीं लगाना चाहिए। गार्जियन से से मिलना चाहिए, उनसे सलाह लेना चाहिए, उनके बातों पर अमल करना चाहिए, उन पर आरोप लगाना गलत है।
जो लड़का को संस्कार मिला नहीं, जिसके माता पिताजी मुख्यमंत्री पद पर रहे और वो लड़का मैट्रिक पास भी नहीं किया, तो वो बड़ा और छोटा वो समझे किसी को। सोने का चम्मच लेकर वो पैदा लिया। जगदा बाबू एक वरिष्ठ नेता, माने जाने माने नेता बिहार के हैं, इस तरह का भाषा अच्छा नहीं लगता है तेज प्रताप जी का मुंह से।
अगर थोड़ा सा भी माने हम अपने गार्जियन स्वरूप आदरणीय जगता बाबू को कहना चाहते हैं कि थोड़ा सा भी इस पर अमल कीजिए और तुरंत वहाँ से हट जाना चाहिए इस व्यक्ति को, समझे कि नहीं, यही हम कहेंगे। और इसका आदत है बेइज्जती करना, इसका लगता है परंपरा बन गया है तेज प्रताप यादव का। ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा करने का मतलब है कि अपने आप में आग लगा रहा है वो आदमी, तो लगाने दीजिए, हम लोगों को बढ़िया लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हम जगता बाबू को यह कहना चाहते हैं, बड़े भाई हैं, गार्जियन हैं और बिहार के नेता हैं, ईमानदार आदमी हैं, इतना हम ज़रूर कहेंगे, उनको तुरंत वहाँ से आ जाना चाहिए।
जगदानंद बाबू Tej Pratap जी के पिताजी के उम्र के हैं और राजद के आज से नहीं, वो जनता दल था तब से ही वहाँ का कहला कि ये जगता बाबू उस पार्टी में हैं। और जिसको ये कहा जा रहा है कि हमको सम्मान नहीं दिए, यह कह के तो उनको अपमानित किया जा रहा है। इन एकदम सोरहो सरासर यह तेज प्रताप जी का बयान सोरहो ना गलत है।
मैं तेज प्रताप को यही कहूँगा कि, कि भारत का संविधान जो है, इसको देखते हुए उनको कोई भी शब्द जो बोलते हैं वो उनको ये खुद पता नहीं होता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ। वो राहुल गांधी जो है ना, आजकल के संविधान और भारतीय भारतीय संस्कृति को, मर्यादा को तोड़ते हुए एक ऐसा एक ऐसा छवि बनाने का कोशिश कर रहे हैं जो भारतीय राजनेता का कहीं से उनको कोई ऐसा दृष्टिकोण से नहीं लगता है कि जो वो कोई राजनेता का एक ऐसे ऐसे शक्तिशाली आदमी का पुत्र थे, और तब भी उन्होंने एक ऐसा वक्तव्य दिया जिस जो बिल्कुल ही एक ऐसा शब्द जिसके वजह से कि सम्मानित शब्द को अपमानित कर दिया, उन्होंने कलंकित कर दिया। प्रजातंत्र में ऐसे ऐसे शब्द को बोलने का किसी का हक नहीं है। किसी को किसी को भारतीय जनता पार्टी या किसी भी पार्टी को ऐसे शब्द बोलने का इजाज़त नहीं दी जा, जा सकता है, क्योंकि भारतीय संविधान हमें दूसरे को सम्मान करना सिखाता है। जो व्यक्ति दूसरे को सम्मान नहीं कर सकता है वो राजनेता कहलाने की योग्य नहीं है। जय हिंद, वंदे मातरम।
देखिए, हम उनको यही कहेंगे कि राम की तरह रहें, कृष्ण की तरह रहें। धरती पर आए हैं तो कुछ करके दिखावें कि हम धरती पर आए हैं तो हम करके दिखाए हैं अपना पिता श्री के माध्यम से माता के माध्यम से। अगर करते हैं तो उनका नाम होता है, अगर खंड करते हैं तो उनका खंड के नाम आएगा। हम यही कहते हैं कि कम से कम राय मशवरा ले के कोई काम अगर होता है तो अच्छा काम होता है। अगर बिना सोचे समझ ले कोई काम करते हैं तो रिएक्शन कर जाता है। तो उनको बोलने का ये तजुर्बा नहीं है कि हम क्या चीज़ बोलने जा रहे हैं। बोलने के पहले वो सोचें कि हम कहाँ पर कोई चीज़ बोलने जा रहे हैं, किनके साथ बोलने जा रहे हैं, एक कैसा लगेंगे, हमारे लिए एक वोटर हैं, आए हम इनके साथ अगर अच्छा व्यवहार करेंगे तो हमको एगो वोट मिलेगा। उनको इस तरह से सोचना चाहिए, समझना चाहिए, बोलना चाहिए। हाँ सर, इस तरह से कीजिए, इस तरह से नहीं कीजिए, हैं शैली से बात करना चाहिए उनको।
ये जो आरोप लगाए हैं तेज प्रताप जी, ये उनके मूल स्वभाव में है और एक जनरेशन गैप जो होता है, उस जनरेशन गैप को नहीं समझना ये तेज प्रताप जी के अपरिपक्वता का परिणाम है। और वो ऐसा बोलेंगे और आगे भी अन्य नेताओं के साथ वो ऐसा ही करेंगे, इसमें कोई बहुत आश्चर्यजनक विषय नहीं है। जो लोग नहीं समझते हैं उनके दल के वरीय लोग, वो लोग अपना इज्जत देने जाते हैं, उसमें जगता जी का इज्जत गया है।
प्रताप यादव माननीय जगदा बाबू पर जो आरोप लगाए हैं, ये कोई आरोप नहीं है, इनकी सोच है। तेज प्रताप यादव ऐसा कुछ नहीं कहे हैं और मैं तो समझता हूँ, खास करके मीडिया इसको ज़्यादा प्रचारित कर रहे हैं कि मेरे पिताजी उन्हीं के कारण बीमार पड़ गए। अब ये कल कोई कह दे कि तेज प्रताप यादव ने कहा कि जो है से इन नीतीश कुमार और फलना के नाम पर जो है सो जेल चले गए।
पार्टी का अंदरूनी मामला है, वो लोग बैठ करके आपस में बैठ मिल करके सुलझा लेंगे और क्या कह सकते हैं। Tej pratap जी जो भी बोले हैं, एज गार्जियन बोले होंगे या जो भी बोले हों, जगदानंद जी तो गार्जियन है, नहीं बोलना चाहिए, बट उन लोग आपसी मामला उन लोग आपस में बैठ करके मिलजुल करके समझ समझ बूझ लेंगे।
तो जगदानंद सिंह जी जो हैं वो उनके पिताजी के जैसे हैं, तो आपका क्या कहना है जो जिस तरह से इन्होंने बोला है?
गार्जियन है, गार्जियन और जो जैसे बेटा पुत्र में टॉक होते रहता है तो उनको लगा कि ये मेरे गार्जियन है, बेटा के तुल्य बोल दिए हैं, जो भी होगा मेरे पिता तुल्य है वो समझेंगे।
तो आपने देखा कि लोग कितने निराश हैं इस बात को लेकर कि तेज प्रताप यादव इल्ज़ाम लगाए हैं जगदानंद सिंह पे, जो कि गलत है, क्योंकि बहुत लोग, सब लोग बोल रहे हैं कि गलत है वो चीज़, और कोई कोई लोग गुस्सा भी हैं कि तेज प्रताप यादव ये चीज़ बार बार करते हैं। तो बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।